पुद्यपदेश के सोनभद्र मामले ने अब राजनितिक रूप ले लिया है नरसंहार के तीन दिन बाद कॉंग्रेस निदा प्रयांका सोनभद्र जाने के लिए रवाना हुई लेकिन उन्हें बीच रास्ते में ही रोक कर हिरासत में ले लिया गया था और मिर्जापुर जिले के चुनार गैस्ट हाउस में ठहराया जहां उन्होंने अपने कारे करताओं के साथ रात भर धरना प्रदर्शन किया बता दें हम सभी को शनिवार 20 जुलाइक उन्होंने एक बार फिर से वही बात दोराई और प्रयांका ने जमानत के लिए परसनल बॉंड देने से इंकार कर दिया जुसके बाद प्रशाशन ने उन्हें 24 खंटे बाद प्रयांका को सोन बद्र घटना के पीडितों से मिल वाया जी हाँ चुननर गेस्ट हाऊस पर मिलने खुद आये पीडित और साथी साथ इनमें से खबर है कि प्रयांका सिर्फ दो ही परिवारों से मिल पाई है और 15 और जो परिवार थे उनसे उन्हें मिलने नहीं दिया गया और वो जब मिलने आये थे तो प्रयांकों को भी उनके प झाल